हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं सुशील कुमार और आप देख रहे हैं technical automobile service. दोस्तों, आज मेरे पास जो गाड़ी आई है उसमें प्रॉब्लम आ रही है कि जैसे ना आवाज़ बहुत आ रही है, जैसे चलती है ना गाड़ी, तो चाहे गाड़ी न्यूट्रल हो चाहे गाड़ी गियर में हो, नॉइस बहुत कर रही है। आपको वो मैं नॉइस अभी दिखाऊंगा, फिर वो आगे चलकर वो भी देखेंगे कि उसको कैसे, उसका क्या कारण है कि जिसकी वजह से नॉइस आ रही है। अभी मैं, मैं गाड़ी, गाड़ी को ना ड्राइव कर रहा हूँ, तो आप देख सकते हो कि मैं जैसे अभी चला रहा हूँ गाड़ी, काफ़ी चला रहा हूँ। आप देखिए मैं रोड पे ही चला रहा हूँ, आप देख सकते हो अभी ये देखिए रोड ही है, तो रोड में मैं चला रहा हूँ गाड़ी, तो इसमें बहुत ज़्यादा नॉइस आ रही है। तो वो नॉइस आने का क्या कारण है, क्या है, वो सारा इस वीडियो में आपको पता चलेगा, कैसे उसको ठीक भी करना है उसका भी पता चलेगा। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर वीडियो अच्छी लगेगी प्लीज़ वीडियो को लाइक, कमेंट एंड शेयर जरूर करना अपने दोस्तों के साथ। और अगर चैनल पे नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन दबाकर ऑल पर कर देना, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करता हूँ आपको उसी टाइम पे उसकी नोटिफिकेशन मिल जाए। तो अभी जो साउंड आ रही है वो आप अभी सुन सकते हो। ये देखिए कितनी ज़्यादा साउंड आ रही है, चाहे गाड़ी न्यूट्रल हो चाहे गियर में हो, जब भी हम चलाते हैं, जब हम एक्सीलेटर देते हैं ना तभी नहीं आ रही, लेकिन जब उसको एक्सीलेटर को छोड़ देते हैं, ये देखिए अभी जैसे मैंने छोड़ा है तो कितनी ज़्यादा इसकी नॉइस आ रही है, पहले आप वो सुन लो। तो देखा दोस्तों कितनी ज़्यादा इसमें नॉइस आ रही है। तो अभी मैं क्या करता हूँ, इसको पहले मैं वर्कशॉप में लेकर जाता हूँ, उसके बाद मैं अभी इसको लिफ्ट पर उठाया। तो लिफ्ट के उठाने के बाद अभी मैं एक लड़के को मैंने बीच में बिठाया है, तो वो भी देखते हैं कि कैसे अभी आवाज़ सुनते हैं, जहाँ पे भी अभी भी आ रही है।
तो आप देख सकते हो कितनी ज़्यादा अभी भी नॉइस आ रही है। तो अभी हमें को क्या करना पड़ेगा, इसका जो TRANSMISSION है वो तो अभी हमें कंफर्म हो गया कि ये TRANSMISSION की नॉइस है। तो अभी मैं इसका जो TRANSMISSION है उसका गियर ऑयल निकाल कर उसके सारा अभी देखिए TRANSMISSION जो इसका मैं निकाल रहा हूँ। तो इसमें अभी पता क्या है, अभी जैसे इसको मैंने खोला है ना, तो एक और देखिए ये जो इसका जो गियर ऑयल का ड्रेन बोल्ट है ना, तो वो आप वो देख सकते हो उसमें कितना ज़्यादा ये जो है जैसे लगता है कि जैसे इसकी ना वो बीच में से जैसे होते हैं कचरा, वो बहुत ज़्यादा निकला है। तो इसमें इससे पूरा पता चलता है कि कोई ना कोई तो अंदर कोई ना कोई फॉल्ट हुआ है गियर में, कि जिसकी वजह से ये इतना ज़्यादा निकला है, क्योंकि वैसे तो निकलता नहीं। इसमें मेरे को तो लगता है कि ज़रूर पक्का इसका जो बैरिंग जहाँ तो टूट गया होगा, या फिर जो इसके गियर हैं वो टूट गए होंगे। तो कोई बात नहीं, देखते हैं हम खोल कर देखते हैं इसको कि क्या इसमें प्रॉब्लम आती है, क्या आर मतलब क्या कारण है जो इस इतनी ज़्यादा साउंड साउंड कर रहा है। तो अभी इसको मैंने उतारा है, तो इसके बाद में इसका जो क्लच है वो भी देखते हैं कि क्लच में तो नहीं कोई प्रॉब्लम, या इसका जो बैरिंग है इसमें तो नहीं कोई प्रॉब्लम, तो वो अभी देखते हैं। तो अभी देखिए क्लच आपके सामने है, प्रेशर प्लेट भी इसकी ठीक ही लग रही है और इसकी जो क्लच प्लेट है वो भी ठीक लग रही है। तो अभी इसका फिर TRANSMISSION ही रह गया, वो खोल के देखते हैं, ठीक है, कि TRANSMISSION में क्या प्रॉब्लम है जिसकी वजह से इतनी ज़्यादा नॉइस आ रही है, तो वो चेक करते हैं अभी। तो अभी जो इसका जो है क्लच असेंबली जिसको बोलते हैं, क्लच सिलेंडर भी बोल देते हैं, we clutch bearing भी बोल देते हैं, वो है इसमें ठीक है, रेस्ट तो लगी है, लेकिन ये कारण नहीं है कि वो नॉइस का आने का। तो अभी देखते हैं इसको, फिर TRANSMISSION को ही हम क्या करते हैं, इसको ओपन करते हैं, सारा का सारा इसको जो अभी खोलना पड़ेगा। खोल कर अभी देखिए जो फिफ्थ गियर की है गरारी, वो मैंने देखी है, वो तो एकदम ओके मेरे को लगी, कोई भी इसमें कोई दिक्कत नहीं है कि इसमें कोई प्रॉब्लम हो। तो अभी हम फिर और जो इसका है हांडी हुंडी वो सारी खोलते हैं। इसका आप देख सकते हो ये गियर भी एकदम ओके है, इसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो अभी हम धीरे धीरे फिर सारा ही खोलेंगे, क्योंकि सारा एक एक बार सारा ही चेक करेंगे। तो अभी ये रही हमारी बैक गियर की, तो बैक गियर की जो गरारी है उसको भी देखते हैं हम, तो उसमें तो नहीं कोई प्रॉब्लम। अभी हम बैरिंग भी चेक कर रहा हूँ, इसका मेन शाफ्ट का भी कर रहा हूँ और काउंटर शाफ्ट का भी कर रहा हूँ, लेकिन दोनों में कोई प्रॉब्लम लगी नहीं मेरे को, बैरिंग एकदम ओके है इसकी। तो इसमें भी कोई नहीं है, कोई जैसे लगा नहीं कि कोई फॉल्ट हो, तो कोई बात नहीं, हम और चेक करते हैं, क्योंकि काफ़ी है, इसमें भी एकदम कोई नहीं है, कोई भी ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं है कि कोई प्रॉब्लम हो। तो अभी हमको क्या करना पड़ेगा, इसका जो है बाकी भी जो फोरकें हैं वो निकालनी पड़ेंगी, ये जो मेन शाफ्ट है उसको भी निकालना पड़ेगा। तो निकालने के बाद फिर देखते हैं कोई और तो नहीं दिक्कत, तो अभी हम वो भी खोलते हैं, ठीक है। आप बस वीडियो के साथ बने रहना।
तो अभी इसकी जो सारी की सारी है फिटिंग वो ओपन करते हैं, तो फिर देखते हैं इसमें क्या है। तो अभी आप देख सकते हो दोस्तों, जैसे ही मैंने काउंटर शाफ्ट इसकी निकाली तो आप देख सकते हो ये ये कैसे ये काउंटर शाफ्ट इसकी कितनी ज़्यादा टूटी हुई है। आप देख सकते हो कितने ज़्यादा ये जैसे बोलते हैं ना कि सारा का सारा ये निकल गया। तो इसकी वजह से जो हमारा डिफरेंशियल वो भी जो है एकदम ख़राब हो गया, दोनों की दोनों जो टूटी पड़ी हैं। तो टूटने के कारण क्या हुआ, इसमें साउंड आ रही थी, जैसे बीच में से मिस करती है ना, तो इसीलिए जैसे हम इसको करते थे ड्राइव पे चलती थी गाड़ी तो करती, जैसे हमने जोर लगाया तो फिर साथ में रहती थी, फिर प्रॉब्लम नहीं कर रही थी, फिर कोई साउंड नहीं आ रहा था। लेकिन जब इसको हम न्यूट्रल भी कर देते थे या फिर गियर को हम फ्री करते थे तो उसी टाइम पे ये नॉइस करने लग गया था। तो देखिए आपको पता चल गया क्या कारण था इसका। अभी ये सारा का सारा हम चेक करेंगे पूरा का पूरा, मतलब वैसे तो दिखाई दिखाई देने में ऊपर से तो कोई प्रॉब्लम नहीं लग रही, नीचे वाला जो बैरिंग है वो भी एकदम ओके है, बस ये जो काउंटर शाफ्ट है उसकी वजह से ही जो वहाँ पे जैसे अभी आप देख सकते हो टूटे हुई हैं उसकी गरारी, तो उसी वजह से ही वो आवाज़ आ रही थी। तो अभी हम पूरा का पूरा प्रॉपर इसका जो चेक करते हैं, कोई और तो नहीं गरारी टूटी हुई, तो फिर जो जो इसका टूटा हुआ है उसको हम चेंज करेंगे, तो फिर उसको डाल देंगे। ये देखिए जैसे अभी मैं साफ इसको घुमाकर धीरे धीरे पूरा का पूरा चेक कर रहा हूँ कि कहीं और तो नहीं प्रॉब्लम। तो बस यही है कारण। तो ठीक है दोस्तों, इस वीडियो में बस इतना ही, फिर से मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट टेक्नोलॉजी के साथ। Thanks for watching my video, bye bye, take care.